Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो कि हेल्ड हुआ था 2017 में और इसका Post Code था 485। तो इस एग्ज़ाम को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पार्ट वन यानी कि अभी हम इसका history, geography, polity, science, Himachal GK, Hindi और इंग्लिश का सेक्शन डिस्कस करेंगे। बाकी पार्ट टू कल आएगा जिसमें हम स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो जरूर से हमारे चैनल Letsprepare को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 99 से हम शुरू कर रहे हैं। तो उपनिषद पुस्तकें हैं, तो ये हैं फिलोसफी की, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने पाटलिपुत्र को स्थापित किया था? तो पाटलिपुत्र को स्थापित किया था उदयन ने। उदयन कौन था? हर्यक वंश का एक राजा था। हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। बिंबिसार का पुत्र था अजात शत्रु और अजात शत्रु का पुत्र था उदयन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 101, पहली बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो पहली बौद्ध परिषद आयोजित हुई थी राजगृह में, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। अच्छा, उस समय राजा कौन था? तो राजा था अजात शत्रु। और इस सभा का अध्यक्ष, अध्यक्ष कौन कर रहा था? अध्यक्ष कौन था इस सभा का? तो उस समय था महाकश्यप। तो इन दो तीन पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो ये था बृहद्रथ, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुहर का संस्थापक कौन था? तो पुहर का संस्थापक था करिकला। कई बार इसकी प्रोनाउंसिएशन चेंज करके करिकाल भी कर दी जाती है, करिकाल। तो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, चाहे करिकला दिया गया होगा चाहे करिकाल दिया गया होगा, ये एक ही है। यह प्रारंभिक चोल शासकों में से था। तो इस शासक के बारे में आपको एक पॉइंट नोट रखना है कि इस शासक को जले हुए पैरों वाला कहा जाता है, जले हुए पैरों वाला। Okay, next question, question number 104, Mrichchhakatika किसके द्वारा लिखी, लिखा गया था? तो मृच्छकटिका लिखा गया था बाणभट्ट के द्वारा, option D correct. Next question, Amir Khusro किसके दरबारी कवि थे? तो ये थे अलाउद्दीन खिलजी के, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। Next question, where is the famous Virupaksha temple located? तो प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो विरूपाक्ष मंदिर जो है तो हम्पी में स्थित है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो भक्त तुकाराम जो थे वो कि ये थे जहांगीर के, जहांगीर मुगल सम्राट के समकालीन, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो शेरशाह का मकबरा है सासाराम, बिहार में स्थित, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किसे मराठा राजकरण का चाणक्य कहा जाता है? तो नाना फडणवीस को मराठा राजकरण का चाणक्य कहा जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, महाराजा रणजीत सिंह के वारिस कौन थे? तो ये थे Kharak Singh. Kharak Singh, option A correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मद्रास के रैयतवाड़ी व्यवस्था के साथ कौन जुड़ा हुआ था? तो ये जुड़े हुए थे Thomas Munro, option C correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से किसे भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है? तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। ये सारे क्वेश्चंस जो हैं तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल ढंग से इनको पढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 113 है, 1946 में तेभागा आंदोलन कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था बंगाल में, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी के साथ नमक सत्याग्रह की अगुवाई किसने की थी? तो महात्मा गांधी के साथ नमक सत्याग्रह की अगुवाई की थी सरोजिनी नायडू ने, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बाकी गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 115 है, संविधान में हमारे देश को कौन से नाम दर्शाए गए हैं? तो ये दर्शाए गए हैं इंडिया और भारत, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुच्छेद 25 में शब्द हिंदू में क्या शामिल नहीं है? तो हिंदू में क्या शामिल नहीं है? हिंदुओं में आते हैं सिख, जैन और बौद्ध, तो इसमें कौन से नहीं आएंगे? तो ये पारसी नहीं आएंगे, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत हैं, तो ये हैं अन्यायोचित, ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अच्छा, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को हमने किस देश के संविधान से लिया था? तो ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इनको हमने आयरलैंड देश के संविधान से लिया था, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 118 है, भारतीय संविधान में सभी कार्यकारी अधिकार किसमें निहित होते हैं? तो ये निहित होते हैं राष्ट्रपति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध कौन महाभियोग शुरू कर सकता है? तो ये संसद का कोई भी गृह, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा, ये कोई भी गृह शुरू कर सकता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत सरकार का वित्त बिल कहाँ पर प्रस्तुत किया जाता है? तो भारत सरकार का वित्त बिल पहले लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने सबसे पहले संपत्ति कर कब शुरू किया था? तो भारत ने सबसे पहले संपत्ति कर शुरू किया था 1957 में, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। 121 का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अच्छा, इसको कब फिर इसको हटा दिया गया था संपत्ति कर को? तो 2014, 2014 के बजट में अरुण जेटली ने इसे हटा दिया था। उसके बाद 2015 में फिर ये लागू हुआ था। 2015 के बाद इस टैक्स को नहीं लिया जाता था। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 122, अब तक भारत के राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय आपात स्थिति घोषित की है? तो अब तक, अब तक जो है तो तीन बार, तीन बार राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय आपात की स्थिति घोषित की है। कब कब की है, इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है।
तो सबसे पहली बार 1962 में, उसके बाद 1975 में और उसके बाद सॉरी सबसे पहले 1962, उसके बाद 1971, उसके बाद 1975। तो ये आपको पॉइंट नोट रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 123 है, भारत में कृषि आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है आउटपुट मेथड के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी मदद से राउरकेला स्टील संयंत्र स्थापित किया गया था? तो ये जर्मनी की सहायता से, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। पश्चिमी जर्मनी की सहायता से इसको स्थापित किया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 125 है, नया कैपिटल इश्यू कहाँ पर स्थापित किया जाता है? तो नया कैपिटल इश्यू स्थापित किया जाता है प्राइमरी मार्केट में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा, प्राथमिक बाजार में। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 126 है, आरबीआई के खुला बाजार प्रचलन किसकी खरीद और बिक्री संदर्भित करते हैं? तो ये करते हैं गवर्नमेंट बॉन्ड्स के। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, बाजार नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो बाजार नियम प्रतिपादित किया था जेबी से ने। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अच्छा, जेबी से का अगर पूरा नाम पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है जीन, जीन बैप्टिस्ट से। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 128 है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 128 है, the Tropic of Cancer does not pass through. तो कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? तो ये ईरान से नहीं गुजरती है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। अच्छा, भारत में कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो 8 राज्यों से होकर गुजरती है। वह 8 राज्य कौन कौन से हैं? तो वो हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। बाकी विश्व में कर्क रेखा कितने देशों से होकर गुजरती है? तो 18 राज्यों से। तो इन दो पॉइंट को आपको बिल्कुल अच्छी तरह नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 129, पृथ्वी की ऊपरी सतह में प्रचुर मात्रा में मिलने वाली धातु कौन सी है? तो यह है एल्यूमिनियम। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है कोटोपैक्सी। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो कोटोपैक्सी ज्वालामुखी वैसे किस देश में पाया जाता है? तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है इक्वाडोर। इक्वाडोर एक देश है, वहां पर यह ज्वालामुखी पाया जाता है। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, Great Victorian Desert is located at. तो ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। ऑस्ट्रेलिया के तीन प्रमुख मरुस्थल हैं जो कि हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। सबसे पहला है ग्रेट सैंडी मरुस्थल, सेकंड है गिब्सन मरुस्थल, गिब्सन गिब्सन तो हर बार पूछा जाता है, गिब्सन मरुस्थल, और थर्ड नंबर पे है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ये जो हमने अभी यहाँ पर डिस्कस किया। तो इन तीनों को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, वी आकार की खाई बनाती है, तो वी आकार की खाई बनाती है रिवर। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डियागो गार्सिया कहाँ, कहाँ पर है? तो डियागो गार्सिया कहाँ पर है? ये है हिंद महासागर में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 134 है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वेनेजुएला में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, वेनेजुएला में है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 135 है, अधिकांश मौसमी घटनाएं होती हैं तो कहाँ पर होती हैं? तो ये होती हैं ट्रोपोस्फियर में। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ट्रोपोस्फियर यानी कि क्षोभ मंडल में। अगले क्वेश्चन की बात करें, सर्दी की साफ रात्रि को पृथ्वी किस घटना के कारण ठंडी होती है? तो 136 का right option option B, radiation के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यापारी हवा सबसे शक्तिशाली किसके दौरान होती है? तो ये होती है गर्मी के दौरान। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 138 है, साइडराइट किसका अयस्क है? तो साइडराइट किसका अयस्क है? तो ये है लोहे का, आयरन का। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे ऊंचे स्तर और अच्छी गुणवत्ता का कोयला कौन सा है? तो कोयले की चार प्रकार की श्रेणी होती है, कौन कौन सी? एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। तो सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोयला कौन सा होता है? तो ये होता है एंथ्रेसाइट। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 140, भारत विश्व का किस चीज़ का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये क्वेश्चन जो है तो 2017 में पूछा गया था। अब जो है तो वैसे उस समय इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन था ऑप्शन सी ज्वार, ऑप्शन सी ज्वार होना था। बट अब अगर बात करें तो भारत जो है तो विश्व में ये जो ज्वार के मामले में अगर बात करें भारत की, तो ज्वार के मामले में अब भारत थर्ड नंबर पे आता है। फर्स्ट नंबर पे है नाइजीरिया, सेकंड नंबर पे आता है यूएसए और थर्ड नंबर पर आता है अब इंडिया। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगला क्वेश्चन है नाथुला पास इज इन, तो नाथुला दर्रा कहाँ पर है? तो यह है सिक्किम में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। सिक्किम के दो दर्रे बहुत बार पूछे जाते हैं, एक तो यही है नाथुला दर्रा और दूसरा है जलेपला दर्रा। जलेपला दर्रा, ये दोनों जो है तो बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको नोट रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ था? तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ था 1973। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित हुआ था? तो ये हुआ था महाराष्ट्र में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 144, डेसिबल की इकाई क्या है? Decibel is the unit of, तो किसकी इकाई है? तो ये है इंटेंसिटी ऑफ साउंड की। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ध्वनि की तीव्रता। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से ऊष्मा का यह सबसे अच्छा चालक है, तो ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो यह है मरकरी, यानी कि पारा। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 146 है, pitch is a sensation which depends upon, तो सुर एक संवेदना है जो आधारित है, तो ये आधारित है फ्रीक्वेंसी पर। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा, आवृत्ति पर यह आधारित है। अगले क्वेश्चन की बात करें, the image formed on the retina of a human eye is, तो मानव नेत्र के नेत्र पटल पर प्रतिबिंब, प्रतिबिंब ब-, बनता है, तो ये बनता है, ये बनता है रियल और इन्वर्टेड, यानी कि वास्तविक और उल्टा। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर हमारा 148 है, filament of electric bulb is made of, तो इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट बना होता है, तो ये किस चीज़ से बना होता है? ये बना होता है टंगस्टन से। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, a mixture of carbon monoxide and hydrogen is called, carbon monoxide और हाइड्रोजन के मिश्रण को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं वाटर गैस। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, ऑर्डिनरी ग्लासेस, तो सामान्य कांच है, तो सामान्य कांच है कैल्शियम एंड सोडियम सिलिकेट का। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 151 है, sourcing of milk is due to, तो दूध किस वजह से खट्टा हो जाता है? तो दूध किस वजह से खट्टा हो जाता है? बैक्टीरिया के कारण। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 152 है, which part of plant yield opium, पौधे का कौन सा भाग अफीम देता है? तो यह देता है फ्रूट, यानी कि फल। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो स्टूडेंट्स आगे जो है तो करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, इनको हम छोड़ रहे हैं दो, क्योंकि 2017 की करंट अफेयर आपके किसी काम की नहीं है। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब हम हिमाचल की जीके को शुरू कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 159 है, भारत में मनु का एकमात्र मंदिर है, तो ये कहाँ पर है? मनाली में। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 160, किस क्षेत्र को शहद और दूध की घाटी यानी कि valley of honey and milk के नाम से जाना जाता है? तो ये किस घाटी को जाना जाता है? ये जाना जाता है चंबा घाटी को। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कस्तूरी मृग फार्म कहाँ पर स्थित है? तो कस्तूरी मृग फार्म है कुफरी में स्थित। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, चेनी दर्रा किस जिले में स्थित है? तो चेनी दर्रा कहाँ पर स्थित है? 162 का डी करेक्ट होगा, चंबा डिस्ट्रिक्ट में यह स्थित है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 163, चंद्रभागा घाटी को कहते हैं, तो इसको कहते हैं पट्टन वैली, यानी कि पट्टन खाई इसको कहते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first lady governor of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश की पहली महिला गवर्नर कौन थी? तो 164 का ऑप्शन बी करेक्ट होगा, V S Rama Devi. Option B correct हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 165, तो 165 आगे हमारे जो है तो इंग्लिश सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और उसके बाद हमारा हिंदी के सेक्शन से रिलेटेड है। तो बात करें he could not cut the grass today because the handle of the machine the handle of the machine had broken a few days ago. Option D यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 166 है, antonym of the word irrevocable is, तो ये हो जाएगा ट्रांजिशनल, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 167 है, मीनिंग बताना है आपको इडियम यानी कि मुहावरे का। तो मुहावरा दिया गया है to stick to one's colours is, तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number A to refuse to yield, option A यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 168 है, शुद्ध शब्द आपको यहाँ पर बताना है, तो शुद्ध शब्द हो जाएगा उर्मी, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौगिक शब्द यहाँ पर बताना है, तो यौगिक शब्द यहाँ पर हो जाएगा सदाचार, option C correct. Next question, निडर का आपको यहाँ पर समास बताना है, तो निडर का यहाँ पर समास हो जाएगा अव्ययी भाव समास, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर हमने स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट जिसका Post Code है 485, इसका हमने फर्स्ट पार्ट डिस्कस कर लिया है। तो I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करें। बाकी पार्ट टू हम इसका अभी या तो थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे या फिर कल हम इसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे, जिसमें हम स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट के सिलेबस के अकॉर्डिंग इसके हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में। Till then take care.